हेलो इंडिया, भारत, हिंदुस्तान। मैं सैयद मोइनुद्दीन आप लोगों के सामने पहले की तरह फिर से एक बार आ, आप लोगों के सामने पहले की एक बार पहले की तरह आज आप लोगों के सामने आने का आ, मेरा एक और मकसद है, क्योंकि हमारा यूनिट्स की string technology इंक जो कंपनी है, जिसका बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस यूज का ही प्रोडक्ट के बाद हम लोग एक और प्रोडक्ट दुनिया के सामने लेकर आए हैं। ये एग्रीकल्चरल और मरी हुई ज़मीन या फिर जो ज़मीन फर्टिलाइज नहीं है वो ऐसे सारी ज़मीन को एक अच्छी खादी अच्छी खासी उत्पादन पैदा करने के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। बेसिकली मेरे कहने का मतलब फर्टिलाइजर है। ये भी बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। तो चलिए उसके बारे में अब हम जानकारी हासिल करते हैं थोड़ी बहुत। अ, मैं सैयद मोइनुद्दीन आप लोगों का यार दोस्त, जैसे कि यूनिट्स की string technology का प्रोडक्ट मैं आप लोगों के सामने दो साल से रिप्रेजेंट करता आ रहा हूँ हमारे इंडिया के बिहाफ में, भारत या फिर हिंदुस्तान के बिहाफ में। तो इसी तरह मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस वाले प्रोडक्ट को भी और प्रोजेक्ट को भी बहुत ही अच्छा सहयोग देंगे और सराहेंगे और अपना योगदान देंगे इसमें निवेश करने के जरिए से। और साथ ही साथ हमारा ये जो ड्रीम ड्रीम प्रोजेक्ट है, एम्बिशियस और ड्रीम प्रोजेक्ट है, इसको भी सफलतापूर्वक बनने में आप हमारी पूरी पूरी मदद करेंगे। तो चलिए, मैं दिलवालों की दिल्ली से सैयद मोइनुद्दीन स्पीकर और लीडर के तौर पे काम कर रहा हूँ SWC में भारत के लिए। दो वो ऑलमोस्ट मुझे तीन साल होने को आ रहे हैं अभी। तो आज का ये इवेंट का जो पर्पस है मेन, वो आप लोगों को ये इतला करने वाला करने वाली चीज़ है कि आप लोगों के सामने फिर से एक बार अनोखा और सुनहरा मौका हम लोग लेकर आए हैं। वो क्या है आज मैं आपके बारे में बताऊंगा। ये प्रेजेंटेशन का जो छोटा सा एक ओवरव्यू है वो इसी प्रोजेक्ट के बारे में है, जो uTerra प्रोजेक्ट जिसके बारे में मैंने अभी भी बात करी, फर्टिलाइजर के बारे में, जिसको हम अभी सपोर्ट कर रहे हैं यूस्काई के बाद। तो चलिए uTerra क्या है उसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। ये uTerra क्यों इसको नाम रखा गया है। यू जो है यूनिट्स की जी का जो नाम है उसका पहला अक्षर है यू, और टेर्रा इसको रशिया में जमीन को कहते हैं, भूगोल को कहते हैं टेर्रा। तो इसी को दोनों को दोनों के कॉम्बिनेशन मिला के इसको uTerra नाम रखा गया है। तो uTerra क्या है, तो ये कैसे फायदेमंद है उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी हासिल कर लेते हैं। ऐसे उत्पाद पेश करता है जो भूमि की कमी की समस्या का सोल्यूशन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि फर्टिलाइजर है, मरी हुई जमीन या फिर बंजर जमीनों को फिर से उसमें एक हरियाली लाने के लिए और बहुत ही अच्छा एक ऑक्सीजन लेवल को भी बढ़ाता है ये सारी चीजें। तो 2021 के लिए फर्टिलाइजर मार्केट का जो आकार है, जो मार्केट का जो साइज है, वो जो वो जो है 200 बिलियन डॉलर का है। फर्टिलाइजर की ये जो वैश्विक मांग है, मतलब कहने का मतलब जो जो वर्ल्ड डिमांड है, पूरी दुनिया में जो डिमांड है, वो खाड़ी क्षेत्र में जो उत्पादन वृद्धि को प्रेरित करती है। कहने का मतलब है खाड़ी क्षेत्र जो, जो है, जैसे कि आप डेजर्ट एरिया मान लीजिए, जैसे कि हमारे मिडिल ईस्ट एरिया वगैरह में। तो ये कुछ एशिया पूरे वर्ल्ड का एक जो छोटा सा ग्राफिक है उसको एक जहाँ पे चार्ट के जरिए भी हमने दिखाया कि किस जगह पे कितनी ज़्यादा इसकी रिक्वायरमेंट है। अफ्रीका में सेवन परसेंट इसकी रिक्वायरमेंट है, नॉर्थ अमेरिका में पंद्रह परसेंट इसकी रिक्वायरमेंट है, साउथ अमेरिका में जो है इक्कीस परसेंट की रिक्वायरमेंट है और एशिया में जो है इसकी रिक्वायरमेंट ऑलमोस्ट एक पचास परसेंट तक है। तो फर्टिलाइजर का बाजार का साइज क्या है, बाजार का साइज क्या है, उसके बारे में भी हम थोड़ा सा जानकारी हासिल कर लेते हैं। यह है पूर्वानुमानों के अनुसार ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जैसे कि प्लांट्स, पशु और खनिज आधारित की मात्रा में वृद्धि होगी, इसके जो है बढ़ोतरी होगी। बेसिकली कहने का मतलब यह है दुनिया ऐसे उत्पादों की ओर बढ़ रही है जो अधिक सुरक्षित, ये स्वास्थ्यवर्धक और सभी आवश्यक माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भरपूर है। हमारा फर्टिलाइजर जो है यहाँ पे जितने भी मैंने अभी डिटेल जैसे कि बताया कि यह है सुरक्षित, सेफ है और स्वास्थ्यवर्धक, ये हेल्दी है, हजार्डस नहीं है, बिल्कुल ही लो हजार्डस हजार्डस है। और बाकी जितने भी जो आवश्यक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जरूरत है वो चीज़ों से भी ये भरपूर है। तो uTerra बायोह्यूमस क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी हासिल कर लेते हैं। ये एक नेचुरल ऑर्गेनिक सॉइल अमेंडमेंट है जो विशेष प्रकार के केंचुओं द्वारा सावधानी पूर्वक ये चयनित जैविक कचरे को प्रोसेस करके प्राप्त किया जाता है। ये जो है एक स्पेशल केंचुओं की एक प्रजाति को पाल के उससे जो कचरा बनता है वो सारी चीजों को एक करके फिल्टर वगैरह करने के बाद उससे जो चीज बनती है, जो बायोह्यूमस बनता है, उसको इस्तेमाल किया जाता है। इसमें प्लांट्स की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक खनिज, एंजाइम एंजाइम, विटामिन, साथ ही माइक्रो और माइक्रो एलिमेंट्स की एक पूरी श्रृंखला शामिल है इस बायोह्यूमस में। ये जितने भी मैं आपको नाम ले रहा हूँ ये बहुत ही ज्यादा साइंटिफिकली एक टर्मिनोलॉजीज है, आपको थोड़ा सा आराम से या फिर दो बार वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। uTerra बायोह्यूमस में क्या क्या चीजें मिली हुई हैं वो भी एक बार जान लेते हैं। ये जो है एनवायरमेंटली फ्रेंडली फसल की गारंटी देता है और बेनिफिशियल माइक्रो ऑर्गेनिज्म और एंजाइम को नेचुरल एक्टिविटी को उत्तेजित करता है, प्लांट्स की इम्यूनिटी को मजबूत करता है और डिग्रेडेड भूमि की फर्टिलिटी को बहाल करता है। किसी भी कंसंट्रेशन और किसी भी सॉइल पर पूरी तरह से हानि रहित है और 100% ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है। uTerra सॉइल एलिक्सिर क्या है इसके बारे में भी जान लेते हैं। uTerra सॉइल एलिक्सिर जो है एक लिक्विड फॉर्म है। इससे पहले जो बायोह्यूमस मैंने आपको बताया वो एक थोड़ा सा सॉलिड फॉर्म है और ये uTerra सॉइल एलिक्सिर जो है ये एक लिक्विड फॉर्म का फर्टिलाइजर है। तो उसके बारे में भी और थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। ये एक बायोलॉजिकली एक्टिव प्लांट फूड है जिसमें ह्यूमिक एसिड, फल्विक एसिड और ह्यूमिक के ये घुलनशील लवण और साथ ही ये एग्रोनॉमिकली वैल्यूएबल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की पूरी श्रृंखला उनकी उच्च कॉन्सेंट्रेशन के साथ होती है। कहने का मतलब है इसमें जितने भी मैंने अभी टर्मिनोलॉजी जो हमने बात करी है वो सारी चीजों को प्रोसेस करने के बाद ये एक लीटर सॉइल एलिक्सर बनता है, uTerra सॉइल एलिक्सर बन, बनता है। uTerra एलिक्सर कैसे बनाया जाता है, उसमें क्या-क्या हमारे रॉ मटेरियल्स डाले जाते हैं, उसके बारे में भी थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। uTerra सॉइल एलिक्सर के लिए बेनिफिशियल ये जो है केयरफुली सेलेक्टेड ये एरोबिक और एनारोबिक तत्वों का उपयोग करके बनाया गया है, जिसके विकास के लिए आर्थरस न्यूट्रिशन फॉर्मूला अप्लाई किया जाता है। उसमें कुछ जो रॉ मटेरियल्स है वो यहाँ पे दिखाए गए हैं, मैं आपको बता देता हूँ। कच्चे माल हैं, जिन जो कच्चे माल इसमें डाले जाते हैं वो जो है ये है ब्राउन कोल और मोलासेस, शहद और बायोह्यूमस थोड़ा सा मिक्स किया जाता है। उसके बाद ये अतिरिक्त ऑर्गेनिक एलिमेंट्स चीजें इसमें डाली जाती हैं। तो uTerra एलिक्सर प्राप्त करने के लिए कितने स्टेजेस होते हैं, उसके क्या-क्या स्टेजेस से इसको गुजरना पड़ता है एक लीटर सॉइल एलिक्सर बनने के लिए। पीट, कोल की आपूर्ति और ह्यूमिक एसिड का एक्सट्रैक्शन और कॉम्पोजिशन का ऑप्टिमाइजेशन, एसिडिटी लेवल का करेक्शन, बैक्टीरियल इनोक्यूलेंट का इंट्रोडक्शन और फाइनल जो स्टेट होता है सॉइल एलिक्सर में ये प्रोसेसिंग। और ये सॉइल एलिक्सर को इस्तेमाल करने से हमें क्या-क्या चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि फल, फ्रूट, सब्जी, फूल वगैरह, ये सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में हम थोड़ा सा जानकारी हासिल कर लेते हैं। कृषि उत्पादों की उत्पादकता एवं क्वालिटी में वृद्धि होती है और प्लांट्स की वृद्धि और विकास को तेज करता है, सॉइल की फर्टिलिटी को रिस्टोर और बनाए रखता है, मिट्टी के मिट्टी के पीएच को कंट्रोल और सामान्य करता है, प्लांट्स को बीमारियों और पेस्ट से बचाता है। पेस्ट मतलब कीड़े मकोड़े जो होते हैं उनसे बचाता है। तो uTerra उत्पादों के लाभ क्या क्या हैं, uTerra को इस्तेमाल करने से उसके फायदे क्या क्या हैं, वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। कच्चे माल के रूप में केवल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स का उपयोग कर सकते हैं, उपयोग आ, मतलब नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के तौर पर हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और ह्यूमिक एसिड के सभी लवणों और एग्रोनॉमिकली वैल्यूएबल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक पूरी श्रृंखला की इसमें उपस्थिति मौजूद है। और तीसरा फायदा इसमें क्या क्या है उसे यूज करने से, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की संतुलित सामग्री और उसके बाद उत्पाद नॉन हजार्डोस, मतलब कहने का मतलब बहुत ही लो हजार्डोस। कई बार क्या होता है बहुत ही ज्यादा जहरीले, बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होते हैं, बहुत ही ज्यादा घातक होते हैं, तो ये उनके मुकाबले में बहुत ही कम, एकदम बहुत ही कम लो लेवल पे है, ये पदार्थों की श्रेणी में आता है।
इन फर्टिलाइजर्स का कोई एनालॉग नहीं है, क्योंकि इन्हें बनाने के लिए क्या क्या चीजें इस्तेमाल की जाती हैं वो उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जैसे कि केंचुए की एक अलग प्रजाति को पाला गया था, इसको जब जब इसको फर्स्ट टाइम इसको बनाया गया था तो ये सारी चीजें इसमें डाली गई थी या फिर बनाया गया था उस तरीके से। आर्थरस न्यूट्रिशनल फॉर्मूला विकसित किया गया है इसके अंदर, और साथ ही साथ ग्रह के मतलब कहने के मतलब है ओवरऑल हमारी जो जमीन है वहां से एक हिसाब से देखो तो आप पूरी अर्थ का जो प्लेनेट है वहां से आप बोल सकते हो, ग्रह के पांच महाद्वीपों के 105 इकोलॉजिकली क्लीन क्षेत्रों से, हमारी पूरी जो प्लेनेट है जमीन का वहां से 105 अलग अलग ये इकोलॉजिकल क्लीन क्षेत्र मतलब वैसी जगहों से Belarus है पर्टिकुलर, वहां से Belarus को वितरित उपजाऊ किया था। इसका मतलब वहां लेकर आए थे Belarus में जो हमारा टेस्टिंग सेंटर है वहां पर लेकर आया था 105 अलग अलग जगहों से, वो भी बायोलॉजिकल इकोलॉजिकली क्लीन जगहों से। और उसके बाद अछूती भूमि से एक सॉइल बैंक एकत्र किया गया है। कहने का मतलब है अछूती भूमि जो होती है इसको वर्जिन सॉइल आप कह सकते हैं। ये रिवर बैंक्स में ज्यादातर मिलती है आपको, जैसे नदी वगैरह दरिया वगैरह बहती है वहां पे उसके अगल बगल में जो मिट्टी होती है वो बहुत ही साफ होती है, तो इसीलिए उसको अछूती भूमि कहा जाता है, क्योंकि वहां पे ज्यादातर आप किसी भी तरीके की उत्पाद नहीं हुई थी या फिर खेती बाड़ी नहीं थी उस जगह से, वहां वहां की मिट्टी को इसमें लाके एक जगह जमा करके इसको टेस्टिंग के लिए पहले बनाया गया था। तो सर्टिफिकेशन कहाँ कौन सी कौन सी यूनिवर्सिटीज या फिर किस किस चीज के लिए मिली है वो भी जान लेते हैं। ये बायोह्यूमस के लिए जो सर्टिफिकेट मिला है वो भी पास मतलब टेस्ट सारा होने के बाद जो सर्टिफिकेट्स मिले हैं उसके नंबर्स हैं ये। uTerra सॉइल एलिक्सिर के लिए ये सर्टिफिकेशन नंबर है। उसके बाद uTerra, uTerra ओएसिस और प्लांट्स के लिए लिक्विड ऑर्गेनिक कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर का ये सर्टिफिकेट का ये नंबर है। ये सारे ऐसे नहीं, ये बहुत ही ज्यादा इन डेप्थ जाके टेस्ट करके उसके बाद ही इसको सर्टिफाई किया गया है कि ये मार्केट में ला सकते हैं और ये बेचने के काबिल है। क्वालिटी रिपोर्ट इनके द्वारा प्रदान की गई है। इसकी जो क्वालिटी है वो क्या सही में घर और बड़े-बड़े क्षेत्रों में खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, ये सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए इसमें क्वालिटी को सर्टिफाई किया गया है। वो कौन से कौन से यूनिवर्सिटीज हैं उसके बारे में भी जान लेते हैं। R U E institute of soil science and agrochemistry, और उसके बाद स्टेट साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन जो कि Belarus में मौजूद है, Belarus की नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस का इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल मैनेजमेंट, वहां से भी इसको सर्टिफाई किया गया है मतलब क्वालिटी के मामले में। और Belarus की chamber of commerce and industry, यहाँ से भी इसको सर्टिफाई, क्वालिटी को सर्टिफाई किया गया है। uTerra उत्पाद अभी उसकी डिमांड क्या गया है वो भी जान लेते हैं। uTerra का जो उत्पाद है वो बहुत ही ज्यादा मांग में है, मतलब डिमांड में है। खेत पर अपनी पर्सनल जरूरतों के लिए स्वस्थ और स्वादिष्ट सब्जियां, फल और जामुन उगाए जाने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जा रहा है।
और निजी खेती में, जैसे कि निजी खेती, ये जो पहले तो खेत पर ये बड़े लेवल पे होता है, स्टेट लेवल की खेती बाड़ी में आप बात कर आ, मैं बात कर रहा हूँ। और ये निजी खेती में जो होता है, घर के सामने जो होता है एक छोटा सा लॉन या फिर आपके घर के छत के ऊपर भी एक छोटी सी जो खेती बाड़ी वगैरह करते हैं, उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल किया जा सकते हैं। ये केमिकल एडिटिव एडिटिव्स और इम्प्यूरिटी के बिना प्राकृतिक उत्पाद उगाए और बेचें। कहने का मतलब है ये जो है केमिकल एडिटिव है, ये ये बिल्कुल ही नहीं है। और ये इम्प्योरिटी के साथ जो कई सारे फर्टिलाइजर्स जो मार्केट में बिकते हैं अच्छे क्वालिटी के नाम पे, उसके बाद पता चलता है कि ना ही उसमें खुशबू आती है ना उसका टेस्ट वो वैसे होता है जैसे हम लोग उम्मीद में बैठे रहते हैं। और साथ ही साथ आप उगा भी सकते हैं नेचुरल तरीके से, ऑर्गेनिक लेवल पर आप इसको मार्केट में बेच भी सकते हैं अपने पर्सनल लेवल पे। और फूलों की खेती में भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि घर, ग्रीन हाउस और कंजर्वेटिव्स में सुंदर फूलों वाले प्लांट्स के सिलेक्शन में संलग्न रह सकते हैं आप इसको इस्तेमाल करके। और मार्केटिंग हमारी स्ट्रैटेजी क्या क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। बाजार में ब्रांड और उत्पाद की ये पोजीशनिंग हमारी क्या क्या है, जैसे कि नेचुरल फसल में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और उत्पाद सुरक्षा में भी ये बहुत ही ज़्यादा मतलब सेफ है। अपनी ज़मीन से प्यार कर सकते हैं, कहने का मतलब है कि इसको इस्तेमाल करके आप अपनी ज़मीन के वो एक लगाव बन जाएगा कि हाँ मेरी हर, ज़मीन हमेशा हरी भरी रहती है, हरियाली से भरी हुई भरपूर रहती है। और उसके बाद एनवायरमेंटल ये फ्रेंडलीनेस, जो एनवायरनमेंट को भी, पर्यावरण या फिर आप वातावरण कह सकते हो, उसको भी कुछ भी धक्का नहीं पहुंचेगा इसको इस्तेमाल करने से। uTerra ब्रांड पर जोर हम क्या दे रहे हैं, जैसे कि अफोर्डेबल कीमत है, सॉरी मैं थोड़ा ही पिला दूँ, गला सूख रहा है। इसकी कीमत जो है बहुत ही अफोर्डेबल है और उत्पाद जो है इफेक्टिवनेस होगी, मतलब उत्पाद में आपको ज़्यादा देरी नहीं होगी या फिर अगर जल्दी से होगी भी तो खुशबूदार होगी और बहुत ही टेस्टफुल होगी। उसके बाद यूनिक कॉम्पोजिशन, ये जो कॉम्पोजिशन हमने इस, इसमें इस्तेमाल किया है ये दुनिया के किसी भी फर्टिलाइजर में इस तरीके का कॉम्पोजिशन नहीं इस्तेमाल किया गया है। क्वालिटी एश्योरेंस भी जो है, क्वालिटी अगर आप लेंगे तो आपको किसी भी तरीके की कंप्लेंट का मौका नहीं मिलेगा, आप क्वालिटी पूरी एश्योरेंस के साथ हम दे रहे हैं। और उसके बाद प्रभावी उपयोग और फसल उत्पादन के लिए ये सिफारिशें, अगर आप चाहो तो आप इस्तेमाल करके आप उसको खाने पीने में इस्तेमाल करने के बाद आप चाहो तो दूसरों को, अपने दोस्तों, अहबाब, फैमिली, फ्रेंड्स, किसी को भी आप इसको रेफर कर सकते हैं। uTerra एलिक्सिर और नेचुरल बायोह्यूमस के उपयोग से क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, यहाँ पे जो तस्वीर में आपको जो दिखाए गए हैं, जो किसी ने टमाटर पकड़ रखे हैं और एक यहाँ पे एक मोहतरमा है जो आपको फसल दिखा रही है। और उसके बाद यहाँ पे जो हरियाली से जो भरे हुए पत्ते आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, ये भी क्या है, ये जो है ये बिल्कुल ही uTerra सॉइल एलिक्सिर और नेचुरल बायोह्यूमस को इस्तेमाल करके इसको बनाया गया है। और यहाँ पे किसी भी तरीके की आपको आर्टिफिशियलिटी यहाँ पे नहीं दिखाई गई, बिल्कुल ही नेचुरल है। ये सारी चीजें इस्तेमाल करके इसको बनाया गया है। और यहाँ उत्पादकता बढ़ाने और स्वास्थ्य ऑर्गेनिक फूड उगाने में मदद मिलेगी ये uTerra के प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से। और आपके उत्पाद काफी स्वादिष्ट हो जाएंगे, आपके प्लांट्स अधिक सुगंधित हो जाएंगे और सॉइल की फर्टिलिटी कई वर्षों तक बनी रहेगी। देखिए इतने सारे फायदे हैं एक फर्टिलाइजर इस्तेमाल करने से। खुशबूदार होंगे, मजेदार होंगे और साथ ही साथ आपकी जमीन की जो फर्टिलिटी होगी वो कई सालों तक बरकरार रहेगी। uTerra Middle East Agro Industries की स्थापना अभी हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। बायोह्यूमस और uTerra सॉइल एलिक्सिर का उत्पाद उत्पादन करने के लिए uTerra Middle East Agro Industries बनाई गई है। फिलहाल एक बायोफ्री बायोफ्रीयर ग्रीन हाउस कॉम्प्लेक्स बनाया जा रहा है, सस्टेनेबल बायोस्फीयर क्लस्टर जिसमें शामिल है मुख्य भवन, प्लांट और ग्रीन हाउस क्लस्टर और लेबोरेटरी और संबंधित इंफ्रास्ट्रक्चर, इसमें सारी चीजें इंक्लूडेड हैं। ये जो है you, uTerra Middle East Agro Industries जो है, यहाँ पे इतनी सारी चीजें इसीलिए बनाया जाना है, अगर कोई वहां पे विजिट करने के लिए आए, कोई गेस्ट आए, कोई डेलीगेट आए, तो उनको वो चीज एक टच एंड फील का मौका मिले, इसीलिए सारी चीजें वहां पे बनाई जा रही हैं, ताकि किसी भी तरीके का धोखा ना हो या फिर लोगों को ऐसा ना लगे कि ये ऐसे पिक्चर में है, नेचुरली इसको हम टच एंड फील नहीं कर सकते, इसी वजह से सारी चीजें वहां पे बनाई जा रही हैं। सॉरी, बहुत ज्यादा आगे चलेगा। यह निर्माण एक कहने का मतलब है, ये निर्माण रास अल खैमा ये इकोनॉमिक जोन में बनाया जा रहा है, संयुक्त तो अरब अमीरात में नामित। आ, ये जो आ, राकेश जो है ये रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन ये जो है ये यूएई में मौजूद है, United Arab Emirates में। ये जो है राकेश जो है सबसे बड़े इकोनॉमिक जोन में से एक है, जो जितने भी इकोनॉमिक जोन्स हैं उनमें से एक है। यहाँ पे 770 से भी ज्यादा लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां मौजूद हैं, 100 से भी ज्यादा देश मुल्क इसमें इन्वॉल्व हैं और 50 से भी ज्यादा इंडस्ट्रीज यहाँ पे मौजूद है। मतलब इंडस्ट्रीज अलग अलग किस्म की चीजें बनाने वाले। uTerra उत्पाद ये स्थान के लाभ क्या क्या हैं, इसके हमें इस्तेमाल करने से इसके सॉरी स्टेज की एडवांटेजेस क्या है, सॉरी ये uTerra प्रोजेक्ट का जो स्टेज है उसके फायदे क्या क्या हैं। प्रोजेक्ट को ये अप्लाई करते समय लागत प्र, प्रभावी सोल्यूशन का उपयोग करने का अवसर में आपको मिलेगा और उसके बाद ये कंफर्टेबल टैक्सेशन में भी मदद होगा और उसके बाद प्रमुख लॉजिस्टिक हब से निकटता, ये सारी चीजें जो है ये प्रोजेक्ट में ये बहुत ही ज्यादा एक हिसाब से क्या कह सकते हैं आप, बहुत ही ज्यादा फैसिलिटी वाली चीजें इसमें मौजूद है। कहने का मतलब है कई बार क्या होता है कि मैन्युफैक्चरिंग आप यूनिट बना लेते हो और मैन्युफैक्चर भी स्टार्ट कर लेते हो, मार्केटिंग वगैरह सब कर लेते हो, लेकिन लॉजिस्टिक्स की जो है ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है हर इंडस्ट्री को और हर कंपनी को। तो इसीलिए ये सारी चीजों को भी मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन में इसको वहाँ पे प्लांट हम लोग बनाने का हम लोगों ने सोचा है। क्या हो गया ये? अच्छा, और जो नेक्स्ट जो स्लाइड है ये जो है हमारे कितने स्टेजेस हैं ये जो उसके बारे में जान लेते हैं। निर्माण के जो है तीन स्टेजेस हैं। स्टेज नंबर वन एक में क्या क्या होगा, वो जो है प्रिपरेटरी कार्य करना और उसके बाद फेंसिंग लगाना और उसके बाद अ, अगला क्या है, सॉरी, ये ऑक्सिल ऑक्सिलरी बिल्डिंग्स और एक लेबोरेटरी का निर्माण करना, ये पहले स्टेज में ये होगा। और दूसरे स्टेजेस में क्या होगा, एक्सेस सड़कों का संगठन। जैसे कि मैंने बताया कि लॉजिस्टिक्स में जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो मेन रोड रोडवे का ठीक से ना होना, तो इसीलिए इसका रोडवेज का बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो एक्सेस सड़कों का संगठन और कर्मचारियों के लिए डॉमिट्री का निर्माण, उसके बाद मुख्य बिल्डिंग का डिजाइन और निर्माण होगा दूसरे स्टेज में। तीसरे स्टेज में क्या होगा, एक इंडोर ग्रीन हाउस का डिजाइन और निर्माण, उत्पादों के इफेक्टिवनेस प्रदर्शित करने के लिए एक खुली हवा वाले क्षेत्र का आवंटन। जैसे कि मैंने बताया कि जब वहां पे क्लाइंट्स वगैरह आएंगे, कस्टमर्स आएंगे, तो उनको जो है एक टच एंड फील का मौका देना भी जरूरी है। इसीलिए वहां पे ग्रीन हाउस बनाएगा और ग्रीन हाउस बनाया जाएगा और उसके बाद साथ ही साथ प्रेजेंटेशन जो है वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से हो और वो खुले हवा में बनाया जाएगा तीसरे स्टेज में। प्रोजेक्ट के मूल्य सिद्धांत हमारे क्या क्या हैं, जो मेन गोल्स क्या क्या हैं और मिशन क्या क्या है उसके बारे में जान लेते हैं। हर स्टेज में नेचुरल इंग्रेडिएंट का उपयोग करना, नेचुरल ऑर्गेनिक फूड उत्पादों का उत्पादन, सभी प्रकार के कच्चे माल और कंपोनेंट्स का वेस्ट फ्री यूज उपयोग और अर्जित अनुभव और वैज्ञानिक ज्ञान के आधार पर प्रैक्टिकल अप्रोच का अनुप्रयोग। uTerra प्रोजेक्ट के बारे में बुनियादी ये इंफॉर्मेशन क्या क्या है वो भी हमारा जानना जरूरी है कि ये प्रोजेक्ट कैसे बनेगा, इसको क्या क्या चीजें जरूरत है और ये प्रोजेक्ट किस तरीके से काम करेगा, किस तरीके से फायदेमंद होगा, कब लॉन्च होगा, कब प्रोडक्शन होगा। ये बहुत सारे सवाल होते हैं हमेशा एक प्रोजेक्ट को लेकर। तो उसी प्रोजेक्ट का हमारा एक कुछ बेसिक जो चीजें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, हमें क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी। अभी हमें जो है धन जुटाने की 20 मिलियन डॉलर धन जुटाने की जरूरत है, जो कि 20 मिलियन यूएसडी है। और इसके तीन अलग अलग राउंड होंगे फाइनेंसिंग के। और उसके बाद 2025 से जो है निर्माण पूरे होने की तिथि है, जो हम लोग जो डेडलाइन लेके चल रहे हैं इसको कंप्लीट करने का, प्रोजेक्ट कंप्लीट करने का वो 2025 है। और उसके बाद तीन से पांच साल के अंदर जो है निवेश की ये पेबैक पीरियड होगी। अगर आपने एक सर्टन अमाउंट इसमें निवेश किया, इसमें योगदान दिया, अपना सहयोग दिया, तो वो जो आपका कैपिटल जो अमाउंट होगा वो आपको रिटर्न आने के लिए तीन से पांच साल तक का टाइम लग, लगेगा। और जो आपको प्रॉफिट उसमें मैं आप निवेश करने के बाद उसका हम आपको प्रॉफिट क्या परसेंटेज से क्या परसेंटेज मिल, मिल सकता है, वो जो है सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत लेकर पांच प्रतिशत से लेकर ये छियालीस दशमलव आठ प्रतिशत तक आपको इसमें मुनाफा मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पे दिखाया है कि निवेशकों के लिए ये पोटेंशियल वार्षिक रिटर्न ईयरली 2024-25 में क्या हो सकता है, निवेशकों का मुनाफा देने की शुरुआत 2024 और 25 में जो है वो आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलना स्टार्ट आपको हो जाएगा। निवेश का अवसर इसमें क्या क्या है, आपको वो क्या क्या मौका मिले हैं अभी आप लोगों के सामने, उसके बारे में बात कर लेते हैं। आप uTerra उत्पादों के उत्पादन में निवेश कर सकते हैं और कंपनी के नेट प्रॉफिट का 55% तक मुनाफा आप प्राप्त कर सकते हैं निवेशकों के द्वारा राउंड की शर्तों के अनुसार। ये थोड़ा जानना जरूरी है, टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस भी हैं कि फर्स्ट राउंड में क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे, सेकंड में क्या होंगे और थर्ड में टीएनसीज क्या क्या होंगे, ये जानना जरूरी है। चलिए मैं आपको सेकंड राउंड में जो अभी फिलहाल हम चल रहा है जो है कि उनतीस फरवरी 2024 तक चलेगा। अभी फॉर एग्जांपल अगर आपने यहाँ पे पांच सॉरी हजार डॉलर अगर आपने निवेश किया, हमारे हिंदुस्तानी एक लाख रुपए आप मान के चल सकते हैं, तो आपको मिलेगा अट्ठाईस प्रतिशत तक का मुनाफा आपको मिलेगा। और इसमें यू SWC और यूज कवरी का भी जो है वो टोटल मिला के बहत्तर प्रतिशत उनको जाएगा, उन दोनों को। और अगर मैं डॉलर के हिसाब से बात कर लूं तो आपको कम से कम 218 डॉलर तक का आपका मुनाफा आएगा। निवेश का जो है एक्सपेक्टेड नेट प्रॉफिट, ये जो है नेट प्रॉफिट दो दो सौ अठारह डॉलर तक आपको आ सकता है वार्षिक। और ये जो है उसके बाद निवेश का एक्सपेक्टेड वार्षिक रिटर्न जो है परसेंटेज में अगर मैं बात करूं तो इक्कीस दशमलव आठ प्रतिशत तक आपको इसका मुनाफा मिल जाएगा।
निवेश की शर्तें क्या क्या हैं, कंडीशंस क्या हैं, वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। निवेश के पाँच साल के लिए ये जो है वन टाइम पेमेंट या फिर दस महीने से अधिक अगर आपने इंस्टॉलमेंट प्रदान किया जा सकता है। यहाँ पे चाहो तो आप वन वन टाइम पेमेंट कर सकते हो या फिर दस महीने का इंस्टॉलमेंट लेकर भी आप इसमें निवेश कर सकते हो। निधियों के उपयोग के लिए 0.1 परसेंट प्रति वर्ष के आपको फिक्स्ड रेट भी दिया जाएगा। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा मैं अपना एक पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू भी बताना चाहता हूँ। यहाँ पे जो है, जो आप पेमेंट इसमें इसमें इन्वेस्ट करोगे इस प्रोजेक्ट में या फिर निवेश करोगे, उसके लिए जो कंपनी क्या करेगी, उसके बदले में जीरो पॉइंट एक दशमलव आपको हर साल में एक बार फिक्स्ड रेट देगी। बेसिकली एक इंटरेस्ट की बात हो रही है यहाँ पे। मैं देखिए, अभी मुस्लिम, मैं आपको इसकी चीज़ की आ, मैं आपको कोई रोक टोक नहीं करूंगा, बट ज़्यादातर क्या होता है, कई सारे मुस्लिम्स भी इसमें इन्वॉल्व हैं, तो मैं उनसे यही करना चाहूंगा, अगर आप ये सोचकर इस प्रोजेक्ट में निवेश करने से पीछे हट हट रहे हैं तो आप एक बार सोच के देखिए। जैसे कि अब हमारी बैंकिंग वगैरह में हम पैसे रखते हैं तो हमारा इंटरेस्ट वगैरह आता है हर साल में एक बार, तो वो आप निकाल को किसी को सदका दे दीजिए, गरीब को दे दीजिए, तो ना उसके लिए आपको गुनाह है ना उसके लिए आपको सवाब है। और आजकल तो हर प्रोजेक्ट और हर दुनिया का हर एक प्रोडक्ट जो है वो इंटरेस्ट में इन्वॉल्व है। तो बेसिकली मैं यही करता हूँ कि जैसे इंटरेस्ट वगैरह आता है तो मैं उठा के इमीडिएटली गरीबों में सदका कर देता हूँ, वो आप चीज़ कर सकते हो। और जो लोग इंटरेस्ट खाने में दिलचस्पी रखते हैं या फिर वो उनका अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है, वो चाहो तो इसमें आप इंटरेस्ट ले सकते हो। या फिर पांच वर्षों के बाद निवेश निवेशक प्रोजेक्ट छोड़ सकता है और धन के उपयोग पर अपना निवेश और ब्याज वापस ले सकता है। और यहाँ पे एक और ऑप्शन है, अगर आप पांच साल के बाद, जैसे कि इसका जो है थ्री टू फाइव ईयर्स जो आपको कैपिटल अमाउंट होगा वो रिटर्न होगा। अगर आपको लगता है कि पांच साल के बाद नहीं, मुझे इस प्रोजेक्ट से बाहर आना है, कि मुझे फा, नहीं फायदा नहीं उठाना है लॉन्ग टर्म के लिए, तो आप जब वा, वापस करोगे अपना अपना पैसा वापस ले लोगे कंपनी से, तो कंपनी क्या करेगी, सर्टन आपको इंटरेस्ट रेट उसमें ऐड करके दे देगी। यहाँ पे भी मैं वही बात आपको कहूंगा, अगर आप नहीं चाहते हो तो उस इंटरेस्ट को निकाल के आप किसी को सदका कर दीजिए, ना इसमें आपको गुनाह है ना ही आपको उसमें सवाब मिलेगा। तो निवेशक के पास जीवन भर प्रॉफिट के पेमेंट का अधिकार है, साथ ही ये निवेशित राशि के उपयोग के लिए ब्याज भी है। यहाँ पे भी फिर वही इंटरेस्ट वाली बात आ रही है। और साथ ही साथ आप इसका तो लॉन्ग टर्म तक आप इसका नेट प्रॉफिट उठा सकते हो। जैसे कि कंपनी प्रोडक्शन स्टार्ट कर लेगी, मार्केट में बेचेगी, उसमें जो कंपनी प्रॉफिट कमाएगी उसका जो है सर्टन पोर्शन सॉरी सर्टन आपको परसेंटेज आपको मिलेगा। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने वन टाइम पेमेंट किया है या फिर इंस्टॉलमेंट पेमेंट किया है आपने। और इंटरेस्ट का तो बाकी आपका पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। निवेशक को किए गए निवेश की राशि के अनुसार में चुने गए टैरिफ के अनुसार प्रॉफिट प्राप्त होगा। ये मैं आपको बार बार दोहरा रहा हूं, ये बहुत ध्यान से सुनने और देखने वाली चीज है कि वन टाइम पेमेंट और इंस्टॉलमेंट पेमेंट के हिसाब से ही आपको प्रॉफिट दिया जाएगा।
जब तक निवेश प्रोजेक्ट छोड़कर अपना निवेश वापस नहीं ले लेता, तब तक उसके सभी अधिकार उसके उत्तराधिकारियों के पास चले जाते हैं। जब तक आप प्रोजेक्ट में रहोगे, ये सारे आपके जो है जो भी ये राइट्स वगैरह जो भी हैं, वो सारे आपके एयर्स के पास होंगे। कहने का मतलब जो कंपनी में हायर अथॉरिटी होगी उनके पास होंगे। जैसे आप प्रोजेक्ट छोड़ के चले जाते हो तो आपके पास सारी चीजें वो आपको वापस दे दी जाएंगी। और ये जो है निवेश की शर्तें क्या क्या हैं, उसकी कंडीशंस क्या क्या हैं, वो भी जान लेते हैं यहाँ पे। प्रत्येक निवेश के साथ विस्तृत निवेश शर्तों वाला एक अग्रीमेंट का कंक्लूजन किया जाता है। आपको इसमें अग्रीमेंट पेपर भी दिया जाएगा, एक डिजिटल पेपर आप साइन करके आप चाहो तो उसमें डाउनलोड करके आप ये पेपर अपने पास रख सकते हो। यही आपका एक हिसाब से प्रूफ है कि हाँ, इस कंपनी में मैंने इतना इन्वेस्ट किया है, उसके हिसाब से मुझे इतना परसेंटेज प्रॉफिट आना है करके। बैंक ट्रांजैक्शन के साथ साथ पेमेंट सिस्टम का उपयोग करके ये सु, सुविधाजनक तरीके से निवेश किया जा सकता है। कहने का मतलब यहाँ पे बैंक ट्रांसफर के अलावा हमारे पास वीजा, मास्टर कार्ड और क्रिप्टो का भी ऑप्शन है, उसके जरिए से भी आप इसमें निवेश कर सकते हैं। तो बाजार क्या ऑफर करता है इसके बारे में भी जान लेते हैं। देखिए, आज दुनिया में कई अलग अलग किस्म के प्रोजेक्ट और इंडस्ट्रीज मौजूद हैं जिसमें लोग पब्लिक उसमें इन्वेस्ट करती है, निवेश करती है। तो उनको एक सर्टन, अगर बैंकिंग की बात करो तो उसमें आपको इंटरेस्ट रेट दिया जाता है फिक्स्ड डिपॉजिट वगैरह में, या फिर किसी और इंडस्ट्री में बात करो तो वहां पे एक सर्टन अमाउंट का आपको प्रॉफिट दिया जाता है, जो कि नेचुरल तरीके से प्रॉफिट गेन करके दिया जाता है। तो चलिए उसके बारे में थोड़ा जानकारी हासिल कर लेते हैं। बैंक डिपॉजिट्स में आपको आठ से नौ प्रतिशत तक आपको वार्षिक रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया जाता है। और उसके बाद पोर्शंस जो, ये पोर्शंस जो है, अगर आप एग्जिस्टिंग क्लाइंट या फिर पार्टनर हो, कस्टमर हो, इसमें unitsky string technology के यूज का ये वाले प्रोजेक्ट में SWC के जरिए से, sky world community के जरिए से, तो आपको पता है, पता होगा कि पोर्शंस क्या है, नहीं है तो आप इसमें हिस्सा लेकर आप इसको जान सकते हैं। उसमें जो है प्रॉफिट जो है, जो कंपनी प्रॉफिट कमाए उसमें दस से बारह प्रतिशत आपको हर साल में दिया जाएगा। बॉन्ड्स, ये भी बैंकिंग में आता है, ये छः से लेकर आठ प्रतिशत हर साल इसमें आपको प्रॉफिट मिलेगा या फिर इंटरेस्ट मिलेगा, आ, मुझे नहीं पता क्योंकि मैं बैंकिंग से बिलोंग नहीं करता हूँ। और मुद्रा करेंसी में, करेंसी में क्या होता है, जीरो पॉइंट टू से लेकर जीरो पॉइंट फोर तक आपको मुनाफा मिल सकता है। ये भी शायद फिर से बैंकिंग में ही आता है। और उसके बाद गोल्ड जो है, सोना, ये तो आपको पता है, ये आप खरीद कर रखने से उसमें आपको कम से कम जो वैल्यू बढ़ती है उसके हिसाब से आठ से लेकर दस प्रतिशत तक हर साल आपको प्रॉफिट मिलेगा। और सिल्वर में जो है पंद्रह से लेकर सत्रह प्रतिशत तक आपको हर साल में इसमें प्रॉफिट मिलेगा। रियल एस्टेट में जो है पंद्रह से लेकर बीस प्रतिशत तक आपको इसमें मुनाफा मिलता है। ये तो आपको सबको पता है, प्लॉट लेके खरीद के छोड़ दो, साल दो साल के बाद आपको जैसे कि ज़मीन की कीमत बढ़ती है तो उसके हिसाब से आपको प्रॉफिट भी बढ़ता है। और ये है सबलीज। सबलीज जो है ये दो अलग अलग वेंचर्स मिलके जो काम करते हैं उसमें आता ही है ये सारी चीजें। भी थोड़ा सा एक रियल एस्टेट की रिलेटेड ही इंडस्ट्री है, जिसमें 18 से लेकर 20 प्रतिशत तक आपको सालाना मुनाफा मिल सकता है। और यहाँ पे जो है क्राउड लेंडिंग या फिर क्राउड फंडिंग जो बोल सकते हैं, जो काम हम करते हैं, क्राउड से फंड उठा के उनको एक सर्टन परसेंटेज का मुनाफा देते हैं, कंपनी के प्रॉफिट में हिस्सा लेने का मौका देते हैं, उसको क्राउड लेंडिंग या फिर क्राउड फंडिंग कहते हैं, जिसमें 15 से लेकर 20 प्रतिशत तक हर साल में मुनाफा आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना होती है। uTerra क्या ऑफर करता है दूसरे इंडस्ट्रीज के मुकाबले में, वो थोड़ा सा जान लेते हैं। हम जो है uTerra ये सत्रह दशमलव नौ प्रतिशत से लेकर छियालीस दशमलव आठ प्रतिशत तक वार्षिक आपको मुनाफा देने का हम लोग वादा कर रहे हैं। निवेशकों की एक्सपेक्टेड रिटर्न जो है ये है ऑप्टिमिस्टिक फोरकास्ट है। कहने का मतलब जो हम लोगों ने मार्केट रिसर्च किया है, एनालाइज किया है, उसके हिसाब से 17.9 से लेकर 46.8 परसेंट तक आपको मुनाफा मिलने का चांस है इस प्रोजेक्ट में निवेश करने के बाद, योगदान देने के बाद, सहयोग देने के बाद। आप वास्तविक उपदान में निवेश कर सकते हैं, सॉरी क्या बोला, आप वास्तविक उत्पादन में निवेश कर सकते हैं। सॉरी, मैंने कुछ शायद गलत बोला होगा तो मुझे रिकरेक्ट करके बोलना पड़ा। एक कॉम्पिटिटिव और हाई क्वालिटी वाले उत्पाद के साथ आप जुड़ सकते हैं। और उसके बाद अध्ययन किया गया बिक्री बाजार, जैसे कि मैंने कहा कि हम लोगों ने बहुत ही डीप रिसर्च और एनालाइज किया है मार्केट में कितना हम रिटर्न दे सकते हैं इन्वेस्टर्स को या फिर निवेशक को, और उसके बाद इसकी मार्केट वैल्यू क्या हो सकती है और कितने तक हम प्रोडक्शन बहुत वगैरह वगैरह, बहुत ज़्यादा इन इन डेप्थ डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं। और उसके बाद ये जो है दीर्घकालिक ये है स्केलिंग पोटेंशियल, ये जो है बहुत लंबे समय तक चलने वाला प्रोडक्ट और प्रोजेक्ट है। सॉरी, प्रोजेक्ट तो जल्दी खत्म हो जाएगा, लेकिन ये प्रोडक्ट मार्केट में ज्यादा डिमांड होने की वजह से बहुत लंबा चल सकता है। आप पैसिफिक इनकम अर्जित करने के लिए एक टूल खरीद रहे हैं। ये बेसिकली क्या होता है ना, कई बार मैं इन्वेस्ट तो कर रहा हूँ, क्या क्या इससे फायदा क्या होगा, मैं इससे कितने साल या फिर कितने पीरियड तक मैं इसका फायदा उठा सकता हूँ। तो कहने का मतलब है, तो यहाँ जो यहाँ जो है कहने का मतलब है पेमेंट की ये जो है आवृत्ति, ये प्रति तिमाह एक बार, हर क्वार्टर में एक बार। क्वार्टर उसे कहते हैं जो तीन महीने के बाद जो चौथा महीना आता है उस उस आ, उसे एक क्वार्टर कहा जाता है। बेसिकली हर साल में चार क्वार्टर्स आते हैं, तीन महीने को अगर आप डिवाइड करोगे तो तीन तीन करके चार बार उसमें क्वार्टर आता है, तो हर क्वार्टर में एक बार आपको प्रॉफिट देने का हम लोगों ने प्लान किया है। प्रॉफिट का जो परसेंटेज जो है वो है फिक्स्ड है और घटता नहीं है। इसमें क्या है कि फॉर एग्जांपल आपको एक कंफ्यूजन होगा कि अगर मैं हजार डॉलर इन्वेस्ट करूं वन टाइम पेमेंट, अगर उसमें जिसमें अट्ठाईस प्रतिशत इसमें देने का वादा किया है मुनाफा, तो वो क्या होगा अगर कंपनी ने प्रॉफिट नहीं कमाया तो वो हमें क्या अपना परसेंटेज घटा देगी? जी नहीं, जो परसेंटेज आपको वादा किया गया है उसी के हिसाब से आपको प्रॉफिट दिया जाएगा हर साल, सॉरी क्वार्टर में एक बार। लेकिन यहाँ पे ये मत सोचना कि प्रोडक्ट नहीं होगा तो कंपनी कैसे देगी, जी नहीं, ये मार्केट को बहुत अच्छी तरीके से स्टडी करको ये स्टडी करने के बाद ही आपको ये सारी चीजें डिटेल में बताई गई है। uTerra Middle East Agro Industries के नेट प्रॉफिट का आपका प्रतिशत अग्रीमेंट में फिक्स है। जैसे कि मैंने कहा कि अग्रीमेंट जो है वो पेपर है और उसके बाद ये अपरिवर्तित रहता है, जैसे कि वो अप्स एंड डाउन्स नहीं होते, बट हाँ हो सकता है आ, इसमें बायो ह्यूमस या फिर uTerra बायो ह्यूमस या फिर uTerra सॉइल एलिक्सिर के अगर मार्केट में डिमांड बढ़ेगी, प्राइसेस बढ़ेंगे एक लीटर पे, तो वो सारी चीज़ों का जो प्रॉफिट आएगा उसके हिसाब से आपका प्रॉफिट बढ़ सकता है, लेकिन घटेगा बिल्कुल भी नहीं। और प्रॉफिट ये प्राप्ति की पूरी अवधि के दौरान घटता नहीं है। जैसे कि मैंने कहा ये जितना लंबे समय तक आप इस प्रोडक्ट और इस प्रोजेक्ट से जुड़े रहोगे और जब तक आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आता रहेगा, प्रॉफिट आता रहेगा, तब तक ये घटेगा नहीं। हम लागत कम करके प्रॉफिट बढ़ाते हैं। कहने का मतलब हमारे जो एक्सपेंडिचर्स जो होते हैं उसको कम से कम इस्तेमाल करके हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट देने का देने की कोशिश कर रहे हैं। उत्पादन को ऑप्टिमाइजेशन करने से हम अपने निवेशकों के अधिक रिटर्न दिला सकते हैं, निवेशकों को अधिक रिटर्न दिला सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि हमारा एक्सपेंडिचर कम करके हम हमारे निवेशकों को ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट मुनाफा दे सकते हैं। यदि ऑपरेटिंग कॉस्ट कम हो जाती है या एक लीटर uTerra सॉइल एलिक्सिर की बिक्री मूल्य बढ़ जाती है तो आपका पर्सनल मौद्रिक लाभ बढ़ सकता है। जैसे मैंने कहा कि हमारा एक्सपेंडिचर्स कम करने की वजह से और साथ ही साथ सॉइल एलिक्सिर का एक लीटर की अगर कीमत मार्केट में बढ़ जाती है तो उससे भी जो मुनाफा होगा, जो प्रॉफिट हमें आएगा, वो प्रॉफिट में भी आपका हिस्सा बढ़ जाएगा। अधिकतम लॉन्ग टर्म निवेश है। जैसे कि मैंने कहा कि ये कोई शॉर्ट टर्म निवेश नहीं है, इन्वेस्टमेंट नहीं है, ये बहुत ही लॉन्ग टर्म निवेश है, और क्योंकि इसके फायदे बहुत ज्यादा हैं। इसी वजह से फर्टिलाइजर जो है ये कभी भी मरने वाला मार्केट नहीं है, बहुत ही लॉन्ग टर्म तक चलने वाला मार्केट है। उत्पादन में सेवा जीवन पर कोई प्रतिबंध नहीं है और प्लांट इक्विपमेंट अपग्रेड प्रदान करता है। ये जो है ये ऐसा प्रोडक्ट है, ये जो प्लांट का अगर इक्विपमेंट अगर आप एक सर्टेन पीरियड के बाद लगता है कि ओल्ड हो गया, अभी मार्केट में नया वाला है, तो उसमें भी हेल्पफुल हो जाएगी। और उसके बाद अग्रीमेंट को बढ़ाने की संभावना के साथ भूमि की 50 वर्षों के लिए पट्टे पर पट्टे पर दी गई है। ये जो हमारा जो अभी प्लांट जो यहाँ पे बन रहा है यूएई शारजा में, United Arab Emirates में, जो कि एक स्पेसिफिक लोकेशन है जिसको रास अल खैमा इकोनॉमिक जोन कहा जाता है, वहां पे जो है 50 सालों के लिए इसको लीज पर लिया गया है। तो हो सकता है 50 साल होने के बाद इसको और थोड़ा सा आगे बढ़ाएं। और सोच के देखिए 50 साल में हम अपनी जिंदगी के साथ साथ अपने बच्चों की जिंदगी को कितनी बेहतर बना सकते हैं, सिर्फ आर्थिक समस्याओं से नहीं, बाकी अब देखिए एनवायरनमेंट भी कितना क्लीन और नीट हो सकता है। और उसके बाद एक एक अच्छा और बेहतर वातावरण भी हम अब आने वाली पीढ़ियों के लिए छोड़कर जा सकते हैं। तो नए साल का जो बोनस है वो uTerra 2024 का क्या है वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। uTerra की ओर से नए साल का बोनस SWC पर्सनल अकाउंट से पर्सनल अकाउंट के सभी वेरीफाइड यूजर्स के लिए उपलब्ध है। ये जो है सर्वोत्तम शर्तों पर uTerra प्रोजेक्ट में निवेश कर सकते हैं आप। यहाँ पे जो है ये जो रेड लाइन जो मार्क दिया है, अभी रिसेंटली एक प्रोमो चल रहा था, वो तो वो प्रोमो खत्म हो गया 31 जनवरी 2024 तक ही था, तो अब हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, आगे बात करते हैं। अगर आप एक लाख डॉलर अगर आप का पैकेज या फिर लॉट इसमें खरीदते हैं uTerra का, तो हिंदुस्तानी आप एक करोड़ रुपए मान के चलिए, तो आपको पांच हजार कैशबैक मिलेगा और साथ ही साथ प्रीमियम टूर मिलेगा। ये प्रीमियम टूर में दो चीजें इन्वॉल्व हैं। जहां पे uTerra का प्लांट बन रहा है वहां पे दौरा करने का मौका मिलेगा, प्लांट बनने से पहले कि पहले कैसा था उसके बाद कैसा था, आप एक आई विटनेस बन सकते हो। और साथ ही साथ जो अभी एग्जिस्टिंग हमारा टेस्टिंग सेंटर है जहाँ जो कि वो भी यूएई में ही मौजूद है, वहां पे भी आपको दौरा करने का मौका मिलेगा। अगर आप पचास हजार डॉलर इन्वेस्ट करते हो, मतलब हिंदुस्तानी पचास लाख रुपए, तो आपको ढाई हजार डॉलर का कैशबैक मिलेगा, साथ ही साथ प्रीमियम का टूर मिलेगा। और बीस हजार डॉलर पे आपको एक हजार डॉलर कैशबैक मिलेगा। यहाँ पे और कोई प्रीमियम टूर मौजूद नहीं है बीस हजार डॉलर से लेकर नीचे। दस हजार डॉलर पे पाँच सौ पाँच सौ डॉलर कैशबैक मिलेगा, पाँच हजार डॉलर पे पंद्रह सौ डॉलर का, सॉरी डेढ़ सौ डॉलर का कैशबैक मिलेगा, दो हजार डॉलर पे आपको साठ डॉलर का कैशबैक मिलेगा और हजार डॉलर पे आपको कोई इसमें ना ही कूपन है ना ही आपको किसी भी तरीके का कैशबैक मौजूद है। तो कैशबैक किस तरीके से काम करता है वो यहाँ पे जान लीजिए। अगर आप मिनिमम दो हजार डॉलर या फिर एक लाख डॉलर का ये लॉट या फिर पैकेज इश्यू करते हैं तो आपको जो है आपके मेन अकाउंट में जो है साठ डॉलर से लेकर पांच हजार डॉलर तक का कैशबैक आपको आ जाएगा। ये आप पे डिपेंड करता है, ये आपका वन टाइम पेमेंट है या फिर इंस्टॉलमेंट पेमेंट है, उसके ऊपर डिपेंड होके आपको कैशबैक मिल जाएगा। कैशबैक राशि लॉट राशि पर निर्भर करती है और इसे uTerra लॉट और uST ये टेक्नोलॉजी पोर्शंस का इश्यू करने पर खर्च किया जा सकता। ओ सॉरी, ये नहीं होगा आपको। uST का जैसे कि मैंने बताया कि ये कूपन का इसमें इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल भी नहीं है, वो प्रोमो खत्म हो गया। लेकिन ये जो आपका कैशबैक जो है वो आपको इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपने किस तरीके का पैकेज लिया है और कितने का पैकेज लिया है। ये दोनों सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए आपको कैशबैक दिया जाएगा। ये प्रीमियर टूर का जैसे कि मैंने बताया कि अगर आपने हिंदुस्तानी एक करोड़ रुपए या फिर पचास लाख रुपए का अगर आपने uTerra का पैकेज आपने लिया है या फिर इश्यू किया है तो आपको शारजा के यूएई में यूज का टेस्टिंग सेंटर और sorry testing and certification centre और uTerra प्रोडक्शन साइट की यात्रा के साथ गिफ्ट के रूप में एक प्रीमियम टूर प्राप्त कर सकते हैं आप। तो गिफ्ट और प्रमोशन ऑफर्स की नंबर सीमित है। जैसे कि मैंने बताया कि ये जो प्रीमियम टूर के साथ साथ आपका जो सेकेंड राउंड में जो अभी जो मिल रहा है, जो percentage of return on investment, ये भी एक लिमिटेड है। थर्ड राउंड स्टार्ट हो जाएगा तो आपको वो और भी घट जाएगा परसेंटेज। और ये प्रोमो भी ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी 2024 तक ही इसमें मौजूद है। ये अनुकूल निवेश स्थितियों का लाभ उठाने के लिए जल्दी करें और 2023 के अंत तक, अ, कहने का मतलब ये उस टाइम पे शुरू हुआ था 2023 में अ, के दिसंबर में वगैरह में शुरू हुआ था, तो 20 प्रीमियर टूर की ड्राइंग में भाग लें। ये एक लिमिटेड मौका है, टूर जो है वो एक लिमिटेड एक हिसाब से पैकेजेस है। और उसके बाद uTerra में निवेश करें और कंपनी के नेट प्रॉफिट का 55% तक का मुनाफा आप प्राप्त कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो है 20 प्रीमियर टूर की जो है वो सिर्फ गिनती है, उतने टूर्स के बाद ये प्रोमो, ये प्रमोशन खत्म हो जाएगा। और उसके बाद जो है जिसके सेकंड राउंड में जो है 55% तक का आपको अभी भी मुनाफा उठाने का फायदा है। जैसे ही सेकंड राउंड खत्म हो जाएगा तो थर्ड राउंड में जो है ये 55 की जगह 50% ही आपको मिलेगा। लेकिन ये आपका निवेश करने का पैकेज के ऊपर डिपेंड होता है और आप इंस्टॉलमेंट या फिर वन टाइम पेमेंट के ऊपर निवेश होता है। ये मैं आपको बार बार इसीलिए दोहरा, ये बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है, वरना क्या होता है ना, आपने ले लिया फिर बाद में दिक्कतें आएंगी कि मैंने ये लेना था वो लेना था करके। इसीलिए सारी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं बहुत ज्यादा इन डेप्थ डिटेल में आपको बता रहा हूँ। तो your feedback is very important to us. आपका फीडबैक जो है वो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रखता है, क्योंकि हमारा या फिर मेरा प्रेजेंटेशन है किस तरीके से आपको लगा, क्या आपको प्रेजेंटेशन समझ में आया नहीं समझ में आया, ऐसे प्रेजेंटेशन आपको कितनी बार चाहिए या फिर इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी चाहिए, क्या मैं आप स्पीकर अच्छे तरीके से समझा पा रहा हूँ। बहुत सारी सवालें, सवाल जवाब होंगे इसमें। पाँच से आपको ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लगेगा या फिर मैक्सिमम उसमें पाँच से दस आपको सवाल उसमें होंगे, आप जवाब देके आप एक सरप्राइज गिफ्ट भी हासिल कर सकते हैं, या फिर इस क्यूआर कोड को भी आप स्कैन करके आप इसके इस फॉर्म को भरने के लिए देखिए स्कैन करें जो आपको विशेष एक्सेस प्रदान करता है। एक, एक एक्सक्लूसिव एक्सेस की तरफ आपको ले जाएगा, जिसके बदले में आपको एक सरप्राइज गिफ्ट भी है। और ये फॉर्म फिल करने पे आपको सिर्फ एक बार मिलेगा, बार बार फिल करने से आपको बार बार वो गिफ्ट नहीं मिलेगा, एक ही बार उसमें एक्सक्लूसिव एक्सेस आपको मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर आपको और भी ज्यादा डिटेल या फिर जानकारी हासिल करनी है तो यहाँ पे दिए गए हुए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। ये मंडे टू फ्राइडे जो है सुबह आठ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक ऑफिस खुली रहती है। या फिर आप info at the rate uTerra hyphen S W C dot com पे आप मेल भेज के भी आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हैं। या फिर आप हमें सोशल मीडिया के जरिए से भी आप हमें फॉलो करके वहाँ पे भी जानकारी हासिल कर सकते हैं। ये वी के है ऐप है, ये भी एक सोशल मीडिया ऐप है। उसके बाद इंस्टाग्राम और आप चाहो तो इसमें टेलीग्राम के जरिए से भी आप हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं। Sky world community का हमारा एक छोटा सा स्लोगन है, we create the future and finance it. हमारे कहने का मतलब हम भविष्य बनाते हैं और उसको आर्थिक सुरक्षा देते हैं। खैर भविष्य तो ऊपर वाला बनाता है, हम तो सिर्फ एक सहयोग देते हैं, अपना योगदान देते हैं कि ताकि सबकी अपनी जिंदगी बेहतर बन सके और आने वाली पीढ़ियों की भी जिंदगी बेहतर बन सके। Invest in high demand eco friendly production technology with high percentage profit. ये जो है इकोलॉजिकली फ्रेंडली प्रोडक्शन जो है उसमें आप अपना सहयोग और अपना योगदान दें और साथ ही साथ ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने का भरपूर फायदा उठाएं। ये है मेरी मेंटोर और मेरी टॉप एक्सपर्ट और इंडिया की क्यूरेटर और रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, और ये मेरे मेंटोर भी हैं, मेरी अपलाइन मैनेजर भी हैं, मिस कैट जेकब्स। और जैसे कि आप लोग तो मुझे जानते ही हैं, जो लोग मुझे बहुत दिनों से देख रहे हैं, मेरा नाम है Syed Mynuddin, दिलवालों की दिल्ली से एक स्पीकर और लीडर के तौर पे SWC में काम कर रहा हूँ और मेरे प्यारा सा मुल्क भारत, इंडिया और हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करता हूँ। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया। अ, जाने से पहले मैं और थोड़े से आपको जानकारी दे दूं। अगर आप अ, इंडिया के एक मेल आईडी है, अगर आप लोकली आपको सर्विस चाहिए तो India at the rate skyway dot capital के जरिए से भी आप मेल वगैरह भेज के आप जानकारी हासिल कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे इंटरनेशनल जो नंबर दिया गया है उस पर व्हाट्सएप पे भी आप अ, सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे Facebook का एक पेज है SWC India के नाम से, वहां पे भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि, शब्बा खैर, good night and thank you very much.